Hello everyone, welcome to TestQuiz. TestQuiz में आपका स्वागत है। लास्ट की क्लास में हमने क्या देखा था? लास्ट की क्लास में हम देख रहे थे तत्वों के आवर्ती गुण। चैप्टर तो आई थिंक आपको पता होगा कि तत्वों के आवर्ती गुण, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है। और हम क्या देख रहे हैं? पीरियोडिक प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट, तत्वों के आवर्ती गुण देख रहे हैं हम लोग, ठीक है। लास्ट की क्लास में हम लोग हम लोगों ने क्या देखा था? संयोजकता, वैलेंसी देख ली थी। उसके बाद उसके बाद हमने देखा था परमाणु का आकार। तो कोई भी संयोजकता की बात हो या परमाणु आकार, तो परमाणु आकार जो है आवर्त में, मैंने कल आपको पीरियोडिक टेबल दिखाया था कि कैसे दिखता है आवर्त सारणी, पीरियोडिक टेबल। तो उसमें क्या होता है, लेफ्ट टू राइट, ठीक है, दाईं बाईं से दाईं ओर जाने पर जो परमाणु का साइज है वो क्या होता है, सिर्फ छोटा होता जाता है, क्योंकि उसमें सिर्फ दो ही कोश होते हैं, है ना, सिर्फ दो कोश होते हैं, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रॉन है, दो कोश तो होते हैं, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन की संख्या धीरे धीरे बढ़ते जाती है तो जो नाभिक से जो आवेश है ना, वो बहुत ज़्यादा उसको आकर्षित करता है। इसकी वजह से जो परमाणु का आकार है इधर घटता जाता है, ठीक है। उसके बाद वही हम देखें कि वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर, तो आपको पता है वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर कोशों की संख्या में वृद्धि होती है, सेल नंबर ऑफ शेल्स बढ़ते जाते हैं, तो इसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से जो उसका परमाणु का आकार है वो भी बढ़ता जाता है। तो कल हमने क्या देखा था, संयोजकता पहली प्रॉपर्टी, और दूसरी प्रॉपर्टी हम लोगों ने परमाणु का आकार देख लिया था। अब आज की क्लास में हम अब आज की क्लास में हम मेटेलिक और नॉन मेटेलिक प्रॉपर्टी देखेंगे, ठीक है। मतलब कि जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, थर्ड पॉइंट, वो क्या है, धात्विक एवं अधात्विक गुण, ठीक है। इसे ही हम क्या कहेंगे, metallic and non metallic property, ठीक है। तो हम क्या देख रहे हैं, धात्विक एवं अधात्विक गुण, मेटलिक एवं क्या नॉन मेटलिक गुण देख रहे हैं हम लोग। क्लियर। अब क्या करेंगे, तो प्रारंभ में जितने भी जितने भी तत्व थे, कितने जितने भी तत्व थे, वर्तमान में 118 तत्व उपस्थित हैं, उनको किसी न किसी धातु या अधातु के फॉर्म में बांटा गया है। अब धातु क्या होते हैं, धातु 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 का क्या गुण होता है, धातु का गुण होता है कि वो इलेक्ट्रॉन का त्याग कर, इलेक्ट्रॉन त्याग कर धनायन बनाते हैं, क्लियर? और अधात्विक गुण में क्या होता है? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके वो क्या बनाते हैं? ऋण आयन बनाते हैं। ठीक है, इस तरह से आप देखेंगे, जब मैं कल आप लोगों को, हम कल की क्लास में जब आवर्त सारणी पढ़ रहे थे तो हम जब स्टार्ट करते हैं लिथियम, कहाँ से स्टार्ट करते हैं हम? Lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, ठीक है, और ये फ्लोरीन और ये आपका नियॉन। क्लियर? तो हम क्या देखते हैं कि जो लिथियम और बेरिलियम है ये इजीली अपना ये एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करने को रेडी था जब हम वैलेंसी चेक कर रहे थे तो, ठीक है, संयोजकता चेक कर रहे थे तो ये दो इलेक्ट्रॉन अपना त्याग करने के लिए रेडी था, ये अपना तीन इलेक्ट्रॉन त्याग करने के लिए रेडी था। क्लियर? और वहीं कार्बन की संयोजकता चार थी, नाइट्रोजन त्याग नहीं, तीन इलेक्ट्रॉन लेने की प्रवृत्ति रख रहा था। ये क्या कर रहा था? तीन इलेक्ट्रॉन लेना चाहता था, वही ये दो इलेक्ट्रॉन लेना चाहता था, ठीक है, और ये क्या कर रहा था? एक इलेक्ट्रॉन ले रहा था, और ये तो अक्रिय गैस है, इसे किसी इलेक्ट्रॉन लेने या देने की जरूरत नहीं है। तो इस तरह से ये आप एरो को ध्यान दीजिए, ठीक है, ये क्या कर रहा है? इलेक्ट्रॉन का त्याग कर रहा है। इलेक्ट्रॉन त्याग करके ये लिथियम प्लस आयन बनाएगा, ये लिथियम प्लस टू आयन बनाएगा, ठीक है। तो धात्विक मतलब कि आप आवर्त सारणी में, आवर्त सारणी में आप बाईं से दाईं ओर आगे बढ़ेंगे तो क्या होता है, जो धात्विक प्रॉपर्टी है, जो मेटेलिक प्रॉपर्टी है, वो धीरे धीरे कम होते जा रही है। क्योंकि आप देख पा रहे हैं कि जो शुरू के जो दो, दो, दो समूह हैं वो इलेक्ट्रॉन का त्याग करके धनायन बना रहे हैं, लेकिन आगे के जो जितने भी मेटल हैं वो इलेक्ट्रॉन का त्याग करके धनायन नहीं बना रहे हैं, बल्कि उनमें इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके ऋण आयन बनाने की प्रवृत्ति ज़्यादा बढ़ते जा रही है। इन सब में क्या होता है? ऋण आयन होता है। इस तरह से आप क्या देखेंगे, <clears throat> इस तरह से आप ये देखेंगे कि जो जब हम आवर्त में बाएं से दाएं ओर बढ़ते हैं तो जो धात्विक प्रॉपर्टी है वो क्या होती जाती है, वो कम हो रही है, और जो अधात्विक प्रॉपर्टी है वो बढ़ती जा रही है। क्लियर? और वहीं जब हम आवर्त सारणी में, ठीक है, नीचे आएंगे, समूह में ऊपर से नीचे की ओर आएंगे, ठीक है, ऊपर से नीचे क्या है, लिथियम, फिर ये सोडे, सोडियम, ठीक है, सोडियम का कितना ग्यारह, तो ये भी दो आठ एक इजीली अपना इलेक्ट्रॉन का त्याग करके बाहर निकल जाएगा। सोडियम के बाद पोटेशियम उन्नीस, ठीक है, ये तो और दो आठ आठ ठीक है, और एक। इस तरह से ये भी अपने इलेक्ट्रॉन का त्याग करके बाहर निकल जाएगा। तो आप ये देख पा रहे हैं कि वर्ग में जब हम ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो धात्विक गुण बढ़ता जाता है और आवर्त सारणी में जब बाईं ओर से दाईं ओर हम जाते हैं तो जो धात्विक गुण है वो कम होता है, बल्कि अधात्विक गुण जो है वो बढ़ता जाता है। तो आपको क्लियर हुआ कि दोनों के गुणधर्म क्या है? ठीक है, इसके अलावा जो आपके आवर्त सारणी में धातु और अधातु के अलावा, ठीक है, धातु और अधातु के अलावा कुछ उपधातु हैं, उपधातु या फिर हम कहें अधातु हैं, जो धातु और अधातु दोनों की तरह व्यवहार करते हैं। जैसे कि आवर्त सारणी में हमें एक जिगजैग रेखा, एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा देखने को मिलती है। ये जितनी भी, इसमें जितने भी एलिमेंट्स आते हैं ये आपको क्लियर विजिबल है। ये जितने भी वाले जो एलिमेंट्स आते हैं वो सब क्या हैं? वो सब हैं अधातु, सॉरी उपधातु। ठीक है, तो इसमें कौन कौन से हैं? Boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium और ये है आपका पोलोनियम। तो ये सब किसको दर्शा रहे हैं? ये दर्शा रहे हैं उपधातु को। उपधातु क्या है? जो धातु और अधातु दोनों का ही गुण दर्शाते हैं। ठीक है, इन्हें अर्ध धातु या फिर हम क्या कहते हैं, उपधातु कहते हैं। ठीक है, ओवरऑल आपको क्या पता होना चाहिए कि आवर्त सारणी में ऊपर से नीचे आने पर धात्विक गुणों में वृद्धि होती है और अधात्विक गुणों में कमी होती है। वहीं आवर्त सारणी में लेफ्ट टू राइट जाएंगे या बाईं से दाईं ओर जाएंगे तो धात्विक गुणों में कमी होगी और अधात्विक गुणों में वृद्धि होगी। क्लियर? और उपधातु या फिर अर्ध धातु की बात कहें, उपधातु या अर्ध धातु की जब हम बात कहें तो कुछ आवर्त सारणी में कुछ धातुएं ऐसी हैं, ठीक है, कुछ एलिमेंट्स या कुछ तत्व ऐसे हैं जो धातु और अधातु दोनों की तरह व्यवहार करते हैं, जिन्हें हम अर्ध धातु या फिर उपधातु कहते हैं। क्लियर हुआ ये गुण आप लोगों को? बहुत इजी है। ठीक है, चलिए इसे रब करते हैं। इसके बाद हम देखेंगे इसका नेक्स्ट गुण क्या है। नेक्स्ट गुण देखते हैं कि क्या है इसका नेक्स्ट गुण। आप लोगों को जब भी गुण पढ़ना है तो उसमें आवर्त सारणी में उसका कैसा बिहेवियर है लेफ्ट टू राइट जाने पे और ऊपर से नीचे आने पर, ये ज़्यादातर पूछा जाता है। क्लियर? चलिए देखते हैं आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है, आयनन ऊर्जा या आयनन विभव। ठीक है, क्या है टॉपिक? थर्ड है ये, सॉरी फोर्थ है ये, आयनन ऊर्जा या फिर हम क्या कहें, आयनन विभव, आयनन विभव। तो क्या कहेंगे इसे हम, आयनाइजेशन, आयनाइजेशन एनर्जी या फिर क्या कहें, आयनाइजेशन पोटेंशियल। ठीक है, तो हम क्या देख रहे हैं, आयनन ऊर्जा या फिर आयनन विभव। तो क्या है ये आयनाइजेशन एनर्जी और आयनन ऊर्जा? ठीक है, तो जब भी हमारा कोई तत्व होता है, ठीक है, तो उसमें जो गैसीय अवस्था में उसके जो विलगित परमाणु होता है, उसमें जो इलेक्ट्रॉन दुर्बल रूप से बंधे होते हैं, मतलब कि जो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा टाइटली नाभिक से अट्रैक्ट नहीं रहते, बंधे नहीं रहते, उसको निकालने के लिए, ठीक है, उसको निकालने के लिए जो ऊर्जा लगती है वही क्या होता है, वही होता है आयनन ऊर्जा या फिर आयनाइजेशन एनर्जी, या फिर हम इसे क्या कहते हैं, आयनन विभव, आयनाइजेशन पोटेंशियल कहते हैं। ठीक है, तो किसी भी गैसीय अवस्था में दुर्बल रूप से बंधे हुए जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, उस इलेक्ट्रॉन को उस तत्व से बाहर निकालने के लिए जितनी एनर्जी हमको देनी पड़ रही है वही क्या है, आयनन ऊर्जा कहलाती है। क्लियर हुआ आपको आयनन ऊर्जा क्या है? ठीक है, तो इसके लिए क्या है, चाहे वो कोई भी एलिमेंट जो भी तत्व है वो या तो सॉलिड स्टेट में है या लिक्विड, द्रव या फिर ठोस अवस्था में है, उसे हमें सबसे पहले गैसियस फॉर्म में, गैसीय अवस्था में लाना है। गैसीय अवस्था में लाने के बाद हम उसका क्या करेंगे, आयनाइजेशन एनर्जी, उसके इलेक्ट्रॉन को हम कितने, कितनी एनर्जी देके निकाल पा रहे हैं या नहीं, हमें वो एनर्जी उसको प्रोवाइड करना है। ठीक है, अगर जो कोई धातु अणु के रूप में है तो उसको हमको क्या करना है, परमाणुओं के रूप में विभक्त करना है ताकि वो गैसीय अवस्था में इस तरह से वो आ जाए। क्लियर? ठीक है, इस तरह से हम देखते हैं आयनाइजेशन एनर्जी। ठीक है, चलो तो अब क्या बोल रहे हैं हम, जो आयनन, आयनन ऊर्जा है उसको हम किसमें दर्शाते हैं, उसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, आयनन ऊर्जा का मान कितने में होता है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होता है। इसकी भी स्टडी करेंगे हम लोग कि आवर्त सारणी में ऊपर से नीचे आने पर क्या होता है, दाएं से बाएं, बाएं से दाएं जाने पर क्या होता है। ठीक है, तो चलिए ऊपर से नीचे आने वाला केस देते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ही देख लेते हैं। इसका हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वन। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे हाइड्रोजन के बाद लिथियम, इसमें तीन और ये कितने हो गए, दो कॉमा एक। ठीक है, तो इस तरह से हम क्या देख रहे हैं, लिथियम का, फिर इसमें के और एल कोश बस यूज हो रहा है।
यहाँ मैं ऊपर कोश लिख देती हूँ, के एल एम और ये एन, ठीक है। लिथियम के बाद सोडियम, ये इलेवन, तो दो कॉमा आठ कॉमा एक, ठीक। और यही हम देखते हैं पोटेशियम का, तो दो कॉमा आठ कॉमा आठ कॉमा एक। तो इस तरह से देख रहे हैं इसके आउटर मोस्ट शेल में एक एक इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहा है। इस एक एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए, इस एक एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए लगने वाली जो ऊर्जा है उसे ही हम क्या कहेंगे, आयनन ऊर्जा या फिर आयनाइजेशन पोटेंशियल, इसे ही हम कहते हैं, ठीक है। तो हम क्या देखते हैं कि हाइड्रोजन से पोटेशियम की ओर जाने पर, ठीक है, इलेक्ट्रॉन की क्या हो रही है, हाइड्रोजन से पोटेशियम की ओर जाने पर हम क्या देख रहे हैं, इलेक्ट्रॉन की संख्या में वृद्धि हो रही है। ये एक था, फिर तीन, फिर ग्यारह, फिर उन्नीस। उसके साथ साथ ही क्या हो रहा है, इसमें कोशों की संख्या भी बढ़ती जा रही है। कोशों की संख्या बढ़ती जा रही है मतलब कि नाभिक से जो इलेक्ट्रॉन की दूरी है, जैसे इसको आप ड्रॉ करेंगे, ठीक है, हाइड्रोजन को अगर आप ड्रॉ, ड्रॉ करते हैं तो क्या होगा, ये, ये एक कोश, लिथियम को ड्रॉ करेंगे ये दो कोश, ठीक है, और सोडियम का ये तीन और पोटेशियम का ये चार कोश, इस तरह से कुछ ड्रॉ होगा। तो आप क्या देख रहे हैं, जो इसमें एक एक इलेक्ट्रॉन जो उपस्थित है उसके कोशों, उसका जो उसकी दूरी है नाभिक से वो दूर होते जा रही है, ठीक है। तो उस इलेक्ट्रॉन को अलग करने के लिए आपको ज़्यादा ऊर्जा देने की आवश्यकता नहीं है, बहुत कम एनर्जी पे वो इजीली उसको दे देगा, डोनेट कर देगा। तो इस तरह से हमने क्या सीखा कि वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर, ठीक है, तत्वों की आयनन ऊर्जा के मान में क्या होती है, कमी होती है, वो क्रमशः घटते जाते हैं। क्लियर हुआ आपको? यही अगर हम बात करें, ठीक है, यही अगर हम बात करें कि आवर्त सारणी में, आवर्त सारणी में बाएं से दाईं ओर जाने पर क्या होगा। बाईं से दाईं ओर जाने पर जैसे कि हम बात करते हैं कि lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, ठीक है, यहीं तक की बात करते हैं, फ्लोरीन, ठीक है। तो आवर्त सारणी में, आवर्त सारणी में बाएं से दाईं ओर जाने पर आयनन ऊर्जा के मान में क्या होता है, चलिए देखते हैं। ये क्या है, ये कैसा कोश है, लिथियम में सिर्फ सब में दो ही कोश यूज होंगे, इलेक्ट्रॉन की संख्या तो नहीं, आ, इलेक्ट्रॉन की संख्या जरूर बढ़ेगी, लेकिन अगर आप कोश बोलेंगे तो कितने कोश होंगे, दो ही कोश, है ना, के और एल, ठीक है। वहीं आप क्या देख पाते हैं, इसमें क्या है, दो इलेक्ट्रॉन, बाहर में एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, फिर दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन और एक दो तीन इलेक्ट्रॉन, एक दो इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार इलेक्ट्रॉन। इस तरह से आप देखेंगे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ये पांच इलेक्ट्रॉन हो गए, है ना। इस तरह से आप देखेंगे ये एन फाइव होता है ना, ये ये सेवन, ये सिक्स, ये फाइव, है ना, ये फोर और ये थ्री। इस तरह से हमने इलेक्ट्रॉन का कॉन्फ़िगरेशन देख रहे हैं हम। तो आप क्या देख रहे हैं कि ठीक है, आवर्त सारणी में जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं, ठीक है, हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो क्या होता है, कोशों की संख्या, जो नंबर ऑफ सेल्स है वो तो नहीं बढ़ते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है वो बढ़ती जाती है। ठीक है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है वो बढ़ती जाती है। जो नाभिक का आवेश रहता है वो उसको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करके अपनी ओर खींच के रखता है। इसलिए इस जो यहाँ पे जो आपको एनर्जी है, इससे आप इलेक्ट्रॉन निकाल पाओगे क्या? नहीं निकाल पाओगे कि वो इतनी टाइटली उसको बांध के रखा होगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एक ही इलेक्ट्रॉन है, वो शायद हो सकता है आप उसको थोड़ी सी एनर्जी देंगे तो वो निकल जाएगा, इसमें थोड़ी और ज़्यादा एनर्जी देंगे तो वो निकल जाएंगे, इसमें थोड़ी और ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी तब जाके तीन इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। और धीरे धीरे आप देखेंगे कि आप इसको कितनी भी एनर्जी दें ये बाहर नहीं निकलेंगे, क्योंकि जो नाभिक है, नाभिक का जो आवेश है वो इन इलेक्ट्रॉनों को टाइटली अपनी ओर आकर्षित करके रखा हुआ रहता है। ठीक है, नाभिक, नाभिक पे आप देख, आपको पता है कि नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों उपस्थित होते हैं। तो इस तरह से जो परमाणु, इस तरह से हम देखते हैं कि आवर्त सारणी में जब लेफ्ट टू राइट हम जाएंगे, ठीक है, तो जो आयनन ऊर्जा के मान में क्या हो रही है, वृद्धि होते जा रही है। इससे अगर आपको इलेक्ट्रॉन निकालना है, इसमें आपको थोड़ा सा इलेक्ट्रॉन देंगे तो थोड़ी सी ऊर्जा देंगे तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएगा। इसमें थोड़ी ज़्यादा ऊर्जा देना पड़ेगा, इसमें और ज़्यादा देना पड़ेगा, और अगर कार्बन से निकालना है तो और ज़्यादा, और इसके लिए बहुत बहुत ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। इस तरह से आप देख पाते हैं कि आवर्त सारणी में, आवर्त सारणी में अगर हम ऊपर से नीचे आते हैं तो आयनन ऊर्जा के मान में तो कमी होती है, हमें ज़्यादा एनर्जी देने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर से नीचे आने पर वो लोग इजीली अपना इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, ठीक है, तो ज़्यादा ऊर्जा देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आवर्त सारणी में अगर लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो आयनन ऊर्जा के मान में क्रमशः वृद्धि होते जाती है, उसका मान बढ़ता जाता है। क्यों? क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के आवेश से एकदम आकर्षित रहते हैं। क्लियर? तो ये क्या है आपका आयनन ऊर्जा, और इसे ही हम क्या कहते हैं, आयनन विभव, आयनाइजेशन आयोनाइजेशन पोटेंशियल और आयनाइजेशन एनर्जी। ठीक है, चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट इसका गुण क्या है। इसके नेक्स्ट गुण की बात करते हैं इलेक्ट्रॉन बंधुता, या फिर इसे इंग्लिश में कहेंगे इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। ठीक है, तो हम क्या देख रहे हैं, इलेक्ट्रॉन बंधुता। ये I think आपका पांचवा टॉपिक है, इलेक्ट्रॉन बंधुता।
या फिर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। तो क्या होता है इलेक्ट्रॉन बंधुता या फिर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, ठीक है। धातुएं क्या होती हैं, ठीक है, धातुएं क्या होती हैं, इलेक्ट्रॉन को त्याग कर धन आयन बनाती हैं। जैसे कि आपको पता है कि लिथियम के बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है तो प्लस वन बना लेगा धन आयन, एक इलेक्ट्रॉन त्याग करके जितना इलेक्ट्रॉन त्यागेगा उतना धन आयन बनेगा। जैसे कि, जैसे कि लिथियम है, लिथियम एक इलेक्ट्रॉन, लिथियम कितना, इसका तीन है, दो और एक, ये एक इलेक्ट्रॉन त्याग करके ये क्या बनेगा, एक धन आयन बनाएगा, ठीक है। जो बेरिलियम है वो क्या करेगा, दो और दो, ये दो इलेक्ट्रॉन का त्याग करके प्लस टू धन आयन बनाएगा, ठीक है। इस तरह से जो धातुएं होते हैं वो इलेक्ट्रॉन का त्याग करके धन आयन बनाने की प्रवृत्ति होती है। उसी तरह जो अधातु होते हैं वो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करते हैं। अधातु क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की प्रवृत्ति है ना। तो ग्रहण करने पर, ग्रहण किए, ठीक है, उनमें, उनके अंदर क्या रहती है, ग्रहण करने की प्रवृत्ति रहती है, और उस पर कैसा चार्ज आ जाता है, फिर ऋण आयन चार्ज आ जाता है। आप इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन कैसा चार्ज है, निगेटिव चार्ज है, आप उसको ग्रहण करेंगे तो आपके ऊपर कौन सा चार्ज आ जाएगा, आपके ऊपर चार्ज आएगा ऋण आयन। और आप इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देंगे, आपके अंदर में आप, आपके अंदर माइनस था, ठीक है, इलेक्ट्रॉन था, आप उसको दान कर देंगे, डोनेट कर देंगे तो आप क्या बन जाएंगे, धनायन बन जाएंगे, ठीक है। उसी तरह इलेक्ट्रॉन को अगर आप ग्रहण करेंगे, आप इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज होता है ना इलेक्ट्रॉन पे, आप उसको ग्रहण करेंगे तो आप क्या बन जाएगा, ऋणायन। अच्छा, तो हम बात कर रहे थे इलेक्ट्रॉन बंधुता की, तो इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की प्रवृत्ति जो होती है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण जो करता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने के लिए उस पर क्या आ जाता है, ऋण आयन आ जाता है। इस समय जो ऊर्जा, इसमें जो ऊर्जा रिलीज होती है वही क्या कहलाती है, वही कहलाती है इलेक्ट्रॉन बंधुता, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन को जोड़ने पर, इलेक्ट्रॉन को जोड़ने पर एक ऋण आयन बनता है, ठीक है। जैसे धन आयन को निकालने, इलेक्ट्रॉन को निकालने पर एक धन आयन बनता है, वैसे इलेक्ट्रॉन को जोड़ने पर एक ऋण आयन बनता है, ठीक है। तो इसमें जो ऊर्जा मुक्त होती है, इसमें जो ऊर्जा मुक्त होती है वही क्या है, वही है इलेक्ट्रॉन बंधुता या फिर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। तो क्लियर हुआ आपको ये कॉन्सेप्ट, अच्छे से समझिए इस बात को। धातुएं जो होती हैं इलेक्ट्रॉन को त्याग कर धनायन बनाती हैं, ठीक है, और जो अधातुएं होते हैं वो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके ऋण आयन बनाती है। तो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने पर या ऋण आयन बनाने पर जो ऊर्जा मुक्त होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन बंधुता या फिर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। क्लियर?
तो यही क्या होता है इलेक्ट्रॉन बंधुता, ठीक है। अब आप जैसे देख रहे थे कि मैंने आपको बोरॉन से लेके पूरा आपको बताया था जितना भी है कि lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, ठीक है। तो आवर्त सारणी में और आवर्त सारणी में दाएं, बाईं से दाईं ओर बढ़ने पर आप देख पा रहे थे इन सब का क्या है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति ज़्यादा है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन बंधुता का मान क्या होता है, बढ़ता जाता है, क्योंकि वो लोग ही तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं ना, तो वहीं पे तो ऊर्जा रिलीज होती होगी, इसलिए यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है, बढ़ती जाती है, वृद्धि होती है, बढ़ता है, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं हम, जब इलेक्ट्रॉन क्या बोलते हैं, सॉरी, हम जब आवर्त सारणी में लेफ्ट टू राइट जाएंगे, बाईं से दाईं ओर जाएंगे, तो इलेक्ट्रॉन बंधुता का मान बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि वहीं पे तो जो ये जो एलिमेंट्स हैं उन्हीं में तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति है, और जब जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा तभी ना ऊर्जा मुक्त होगी। लेकिन अगर आप नीचे आएंगे, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, है ना, तो आप नीचे आएंगे तो इन लोग के इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति है क्या? नहीं है, तो इलेक्ट्रॉन कोई ग्रहण ही नहीं करेगा, तो क्या ऊर्जा रिलीज होगी? कोई ऊर्जा रिलीज ही नहीं होगी, है ना। तो ऊपर से नीचे आने पर जो इलेक्ट्रॉन बंधुता का मान है वो कम होता है, ठीक है। तो वर्ग में, आवर्त सारणी के वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर इलेक्ट्रॉन बंधुता का मान कम होता है, वहीं वर्ग में इलेक्ट्रॉन बंधुता का मान बढ़ता जाता है, ठीक है। क्लियर? ये क्लियर हुआ आप लोग को? अच्छे से बार बार सुनिए, आपको क्लियर होगा ये, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट प्रॉपर्टी है विद्युत ऋणता, ठीक है, इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी। क्या है आपका नेक्स्ट टॉपिक? विद्युत ऋणता और इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी। चलिए हेडिंग डालिए, विद्युत ऋणता, इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी, ठीक है। तो क्या होती है इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी? जितने भी एलिमेंट्स हैं, ठीक है, जितने भी तत्व हैं वो सब क्या हैं, आपस में सहसंयोजक बंध के द्वारा जुड़े हुए रहते हैं। सहसंयोजक बंध क्या होता है? सहसंयोजक बंध वो बंध होता है जो दो अणुओं को, ठीक है, दो तत्वों को या दो तत्वों के अणुओं को आपस में बांध के रखता है। आपस में कैसे बांध के रखता है? वो अपने इलेक्ट्रॉनों का साझा करता है, या तो वो इलेक्ट्रॉन देता है या तो वो इलेक्ट्रॉन लेता है। इस तरह से कोई भी जो अणु परमाणु है वो आपस में बंध कर रहते हैं, ठीक है। तो फिर हम क्या बात कर रहे थे कि सहसंयोजक बंध होता है, एक परमाणु की साझे के इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर आकर्षित करने की प्रवृत्ति दूसरे परमाणु की इस प्रवृत्ति से अधिक होती है। तो इलेक्ट्रॉन युग्म मतलब क्या है कि इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की प्रवृत्ति जो होगी वो दूसरे से ज़्यादा होगी, ठीक है। तो वो दूसरे मतलब कि जैसे चलिए इसको एग्जाम्पल से पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग HCl का। तो HCl में दो परमाणु हैं, सॉरी दो तत्व आपको दिख रहे हैं, एक हाइड्रोजन है और एक क्लोरीन है। तो इसमें ये क्या है, एक सापेक्ष संख्या है, ठीक है। मतलब कि हाइड्रोजन में इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करने की प्रवृत्ति ज्यादा है कि क्लोरीन में इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करने की प्रवृत्ति ज्यादा है, ये आपको देखना है। यही बताती है विद्युत ऋणता या फिर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव, इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी को, ठीक है। तो सामान्यतः किसी आवर्त में क्या होता है, बाईं से दाईं ओर जाने पर, ठीक है, बाईं से दाईं ओर जाने पर जो विद्युत ऋणता है वो बढ़ती है और किसी वर्ग में नीचे से नीचे आने पर इसका मान क्या होता है, कम होता जाता है। मतलब आप इधर आएंगे आवर्त सारणी में, इस साइड आएंगे तो जो उन लोगों का इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का प्रवृत्ति है वो ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू पिछले, पीछे वालों के। और वहीं आप विद्युत ऋणता की बात करें तो वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर उनका मान कम होता जाता है। कैसे कम होता जाता है चलिए देखते हैं इस बात को भी, और कैसे बढ़ता है इसको भी देखते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ऊपर से नीचे आने पर हम बात करेंगे पहले लिथियम की। लिथियम में कितने, एक, दो और एक, ठीक है। इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति है क्या? नहीं, ये त्याग देगा इजीली। वहीं आप लिथियम के बाद सोडियम, तो दो कोई दो कोश बढ़ गए, एक दो, फिर ऐसे ऐसे करके डॉट और लास्ट वाले में एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये तीन, ये ग्यारह और ये पोटेशियम का नाइन, तो एक दो तीन और ये चार, ठीक है। यहाँ दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ आठ इलेक्ट्रॉन, यहाँ भी आठ इलेक्ट्रॉन और यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति है वो तो बहुत कम होते जा रही है। क्यों कम होते जा रही है? क्योंकि आउटर मोस्ट शेल पे एक ही इलेक्ट्रॉन है और उसकी नाभिक से जो दूरी है बहुत ज़्यादा है और ये इजीली अपना इलेक्ट्रॉन त्याग कर देंगे, इनको कोई ज़रूरत ही नहीं है उसकी, ठीक है। लेकिन अगर आप बात करेंगे आवर्त सारणी में लेफ्ट टू राइट जाने पर, चलिए ड्रॉ करते हैं। ड्रॉ करते हैं किसका, आ, अब ड्रॉ करते हैं बेरिलियम का। बेरिलियम में भी दो ही कोश होंगे, ठीक है। उसके बाद बोरॉन, इसमें भी हम दो ही कोश, कार्बन दो ही कोश, नाइट्रोजन दो ही कोश, ऑक्सीजन, सब में दो कोश ही रहते हैं, आपको पता है।
क्लियर? अब इसमें बात होती है इलेक्ट्रॉनों की। इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हैं? ये दो तो भरे हुए हैं, ये दो और आ गए। इसमें दो तो भरे हुए हैं, एक दो तीन और आ गए, दो तो हैं ही, चार आ गए। क्लियर? और ये दो तो हैं ही, और एक दो तीन चार पाँच। तो आप समझ रहे हैं जो लास्ट के केस में हम देख रहे थे, इसमें क्या होता है कि जो कोश की संख्या है वो तो समान है, लेकिन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है, जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से जो नाभिक का आवेश है वो इन इलेक्ट्रॉन को एकदम टाइटली अपनी ओर आकर्षित करके रखता है और उनको बाहर निकलने नहीं देखता। तो इनकी क्या प्रवृत्ति रहती है? इनकी प्रवृत्ति रहती है कि हम इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लें। इसकी प्रवृत्ति क्या है? हम इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लूँ, इसकी उससे थोड़ी कम, इसकी इससे थोड़ी कम और इसकी सबसे कम। ठीक है, तो इस तरह से आप क्या दे रहे हैं, जैसे जैसे हम आगे जाएंगे इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले और इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले और इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले और इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले। तो इस तरह से क्या होता है, जो नाभिक का आवेश क्या रहता है, उन इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचने का काम करता है, क्योंकि आवेश जो, जो कोश है वो बहुत पास पास है, सिर्फ दो ही कोश हैं। लेकिन इस केस में क्या होता है, जो कोश है वो ज्यादा बढ़ते जाते हैं, तो नाभिक से इलेक्ट्रॉन तक की दूरी बढ़ गई तो उसको उससे उतना आकर्षण नहीं रहता, दूरियां बढ़ती हैं तो प्यार कम होता है। ठीक है, तो क्या होता है, जो आकर्षण है वो कम हो जाता है। क्लियर? तो यही बात है आपका। इसीलिए फिर क्या होगा कि ये जो नाभिक है, है ना, ये क्या है, ये, ये जो इलेक्ट्रॉन, जैसे जैसे हम आवर्त में, क्लियर आपको ये समझना है कि आवर्त में जब हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो इनके इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति बढ़ेगी। मतलब कि ये क्या है, इनकी जो विद्युत ऋणता है, इनकी जो विद्युत ऋणता है, इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी है, आवर्त में दाएं से बाएं जाने पर बढ़ता है। ठीक है, और वहीं आप बात करेंगे कि वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर, वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर जो विद्युत ऋणता का मान है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है, वो कम होता है या घटता है। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ आप लोगों को? बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, ठीक है, इसको आप लोग समझिए, देखिए, ठीक है, क्योंकि नाभिकीय आवेश बढ़ता है और आकार छोटा होने के कारण इन लोग के इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति बढ़ती जाती है, इसलिए विद्युत ऋणता का मान बढ़ता है। और विद्युत ऋणता क्या है, वो क्या है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति है। तो आप देख पा रहे हैं कि इधर जैसे जैसे जाएंगे वो और इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन खींचता है, लेकिन ये क्या बोलता है, त्याग दो, त्याग दो, ठीक है, नहीं है ज़रूरत, नाभिक से कोश की दूरी बहुत ज़्यादा हो रही है, इलेक्ट्रॉन की दूरी ज़्यादा हो रही है, क्योंकि कोश नंबर ऑफ कोश ज़्यादा है, तो वो इजीली त्याग देगा। ठीक है, इस तरह से हम देखते हैं, जैसे कि आप एग्जाम्पल लेके हम बताते हैं आपको कि इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी कैसे काम कर रहा है।
तो हम क्या देखते हैं, चलिए एक एग्जांपल लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक है। CO2, CO2 में क्या है, दो तत्व हैं, ये दोनों आपस में सहसंयोजक बंध से बंधे हुए हैं, ठीक है। तो क्या होगा, जो कार्बन है उसके कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसमें बाह्यतम कोश में उसके चार इलेक्ट्रॉन रहते हैं। और वहीं जो ऑक्सीजन होता है उसके कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक दो तीन चार, और ये होता है पाँच और छः। वहीं एक और ऑक्सीजन है, है ना, तो इसमें कितने, एक दो तीन चार पाँच और छः, ठीक है। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनों का साझा कैसा होता है। हर जो तत्व है उनको अपने अष्टक को पूर्ण करना होता है, ठीक है। अष्टक को पूर्ण करना होता है मतलब कि कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, तो इसका तो छह है, ये कार्बन का दो इलेक्ट्रॉन के साथ ऐसे साझा कर लेता है। उसी तरह से इसके छह इलेक्ट्रॉन है, ये कार्बन के एक उसके साथ साझा कर लेता है, ठीक है। और कार्बन का भी आप देखेंगे कि ये एक दो तीन चार, और ये इसके इस ऑक्सीजन का दो इलेक्ट्रॉन लेता है और एक इस ऑक्सीजन का दो इलेक्ट्रॉन लेता है, और इस तरह से जो कार्बन है उसका भी जो साझेदारी है वो पूरी तरह से पूर्ण हो जाती है, ठीक है। तो आप बेसिकली आप क्या देख रहे हैं, आप क्या देख पा रहे हैं, जो कार्बन की विद्युत ऋणता है, ठीक है, CO2 में कार्बन की विद्युत ऋणता अधिक होगी कि ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता अधिक है, हैं? तो जैसे जैसे आप देखेंगे कि हम, मैंने आपको बताया कि हम आवर्त सारणी में जैसे जैसे लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो विद्युत ऋणता का मान बढ़ता जाता है। इसका मतलब ऑक्सीजन की जो विद्युत ऋणता है, ऑक्सीजन की जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति है वो कार्बन से ज़्यादा है। क्लियर? ये है आपके विद्युत ऋणता। इसी तरह आप और अणुओं, एच सी एल है, एच टू ओ है, इसका भी आप एग्जाम्पल बहुत इजीली देख सकते हैं। जैसे एच टू ओ के एग्जाम्पल में देख लीजिए, जो ऑक्सीजन की जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति है, ठीक है, वो क्या होगी, वो हाइड्रोजन से बेस डेफिनेटली बिल्कुल बहुत ज़्यादा ही होगी, ठीक है। तो आपको क्या याद रखना है कि विद्युत ऋणता क्या है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति है, इसको किसी दूसरे जो तत्व है उसके सापेक्ष मापा जाता है, ठीक है। और क्या है, आवर्त में लेफ्ट टू राइट जाने पर जो इलेक्ट्रॉन बंधु, सॉरी विद्युत ऋणता, जो इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी का मान है वो बढ़ता है और वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर इसका मान कम होता है। इस तरह से हमने आज की क्लास में पूरा खत्म किया आपके तत्वों का आवर्ती गुण, इसके जो प्रकार हैं। नेक्स्ट क्लास में हम इसके जो अभ्यास के प्रश्न हैं कुछ कुछ उसको डील करेंगे। तब तक के लिए stay home, stay safe, thank you.